नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज कुमार। विधानसभा चुनाव 2023 के रण चालू हो चुका है, योद्धा मैदान में उतर चुके हैं। कुछ योद्धाओं का मैदान में आने की का इंतजार है। इसी क्रम में आज हमारे साथ हैं निर्दलीय चुनाव लड़ रहे लोकसभा विधानसभा क्षेत्र झुंझुनू से राजेंद्र जी भांभू, जिनसे हम सभी विषयों की बातें करेंगे और जानेंगे कि इस चुनाव में उनको किस विजन के साथ वो इस विधानसभा चुनाव में चुनाव लड़ने वाले हैं। राम राम।
राम राम जी।
आप पहले भाजपा से प्रत्याशी के रूप में तैयारी कर रहे थे, आपको टिकट नहीं मिलने के बाद आप निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए मैदान में उतरे हैं। किस तरीके की संभावनाएं आप देखते हैं?
मैं भारतीय जनता पार्टी से टिकट के लिए पूरा आश्वस्त था, लेकिन किसी षड्यंत्र के तहत मुझे टिकट नहीं दी जा सकी। अब मैं चूँकि निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में उम्मीदवार हूँ और मेरा कोई मन नहीं था कि चुनाव लड़ने का, लेकिन पाँच साल में मैंने जो विधानसभा क्षेत्र में कार्य किए हैं, सामाजिक, राजनीतिक, हर दृष्टि से जो भी रचनात्मक कार्य थे, चाहे युवाओं के लिए हो, चाहे बच्चों के कल्याण का हो, गरीबों का, अनाथ का, Sukanya Samriddhi, lumpy virus, corona virus, तरह तरह के जो भी रचनात्मक कार्य थे, उसके कारण से जनता ने इस निराशा को बदलने के लिए अपने आप को राजेंद्र भांभू कहते हुए मुझे यहाँ निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ने का आदेश दिया। मैंने उनके आदेश को एक आग्रह के रूप में स्वीकार करते हुए इस रण में आने का प्रयास किया है और मैं कर संकल्प हूँ कि मैं चुनाव लड़ूंगा।
हर बार भाजपा का जो प्रत्याशी आता है, पिछले दो तीन चुनाव का ट्रैक रिकॉर्ड हम देखें तो इस तरीके की भावनाएं होती हैं कि भाजपा यहाँ कांग्रेस का जो ओला परिवार है उसके सामने हमेशा कमजोर प्रत्याशी उतारती है। इसी क्रम में तो इस बार आप ये नहीं देख रहे कि आपको वो टिकट नहीं मिली।
हाँ, कुछ हद तक ये बात सही है, उसी क्रम में इस तरह का चयन हुआ है।
आपके साथी रहे सारे लोग जो आप टिकट मांग रहे थे, आपने विभिन्न बार एक मंच से कहा कि जिसको भी टिकट मिलेगा हम साथ लड़ेंगे एवं इस जो परिवारवाद की जो राजनीति चल रही है इसका हम खात्मा करेंगे। तो फिर ये अचानक अलग-अलग होने का कारण?
उसके पीछे ऐसा कोई विषय नहीं है। जो उस समय कहा था कि हम एक साथ रहेंगे, उसमें कभी इस तरह के षड्यंत्र की आशंका नहीं थी कि पार्टी सुयोग्य उम्मीदवार को टिकट देगी। उसके अंदर इस तरह की कोई धारणा नहीं थी कि कांग्रेस प्रत्याशी को जिताने के लिए और कोई एक अलग तरह का कोई उच्च शिष्ट लोग मेरे को षड्यंत्र का शिकार बनाएंगे कि मेरी जो लोकप्रियता थी उसके अंदर उनकी जो आगे की महत्वाकांक्षाएं हैं उन पे उनको आघात पहुंचता लगा, तो उन्होंने मेरे को षड्यंत्र का शिकार बना दिया। और जनता के द्वारा ये फैसला किया गया है, मैं निश्चित रूप से उस बात से बंधा हुआ था, लेकिन जनता ने कहा है कि डॉक्टर दीनदयाल उपाध्याय ने कहा है कि अगर संगठन कोई गलती करता है तो कार्य कार्यकर्ता का कर्तव्य है कि वो उसमें सुधार करे।
आप उस कार्यकर्ता के के रूप में पार्टी की की गलती को सुधारने के लिए ही चुनाव लड़ रहे हैं या आपका कोई उद्देश्य है कि मेरे को तो चुनाव लड़ना ही है, पिछली बार उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ा तो उसी वो कोई ऐसी प्रतिद्वंदता की वजह से चुनाव लड़ रहे हैं?
कार्यकर्ता की जो भावना है उसका आदर तो सर्वोपरि है ही मेरे लिए। कार्यकर्ता हमेशा मेरे लिए बहुत प्रिय श्रेष्ठ रहा है। और मैंने जो पाँच साल में इस झुंझुनू विधानसभा के लिए जो विजन में सपने सजोए थे और जनता को जो मैंने विजन बताया था कि इस विधानसभा को मैं वंशवाद और भ्रष्टाचार से मुक्त करूंगा, तो उस विजन में मैं जब तक इस जनता की जनप्रतिनिधि बन के नहीं विधानसभा में पहुंचूं तो मेरे जो संकल्प थे वो पूरे नहीं हो पाएंगे और जनता की आकांक्षा में भी मैं खरा नहीं उतर पाऊंगा। इसलिए चुनाव को मैं ये माध्यम बनाया है कि झुंझुनू विधानसभा में मेरे कार्यकर्ताओं ने जो परिवर्तन के रूप में जो सपने सजोए थे वो साकार हो सके।
आपके ऊपर आपके विरोधी और आपके कार्यकर्ता, उनके कार्यकर्ता लगातार ऐसा आरोप लगा रहे हैं कि पिछली बार कांग्रेस को जिताने के लिए सुमित्रा सिंह ने बबलू चौधरी का समर्थन करके उनको निर्दलीय चुनाव लड़ाया, इस बार राजेंद्र भामू का समर्थन करके उनको निर्दलीय चुनाव लड़ा रही है, उनका उद्देश्य केवल भाजपा को हराना है।
इस तरह की कोई बात नहीं है। हर चुनाव का अलग तरह का एजेंडा होता है, अलग तरह की परिस्थितियाँ होती हैं। आज के दिन जो मुझे चुनाव लड़ाया जा रहा है उसके पीछे जो मेरा पाँच साल का जो पार्टी के प्रति, जनता के प्रति जो समर्पण था, उसके साथ जो अन्याय अर्थात घोर अन्याय हुआ और मैं जो षड्यंत्र का शिकार हुआ है और जनता के साथ जो अन्याय हुआ है उसको बचाने की जो मुहिम है उसके लिए चुनाव लड़ाया जा रहा है। बिल्कुल ये रचनात्मक उद्देश्य से चुनाव है, न कि किसी नकारात्मक उद्देश्य को लेकर।
नकारात्मक उद्देश्य को लेकर नहीं, आप झुंझुनू के विकास के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन आपकी जो भाजपा के कार्यकर्ता हैं और बबलू चौधरी के समर्थक हैं वो कह रहे हैं कि राजेंद्र भांबू झुंझुनू विधानसभा क्षेत्र से बिलोंग ही नहीं करते, उनको झुंझुनू विधानसभा क्षेत्र की जनता इस बार स्वीकार नहीं करेगी।
मैं ये गलत धारणा है और अफवाहें फैलाई जा रही हैं। मैं झुंझुनू 48 अग्रसेन सर्कल का निवासी हूँ और वार्ड नंबर इक्यावन में जांगिड़ मगल भवन में का मैं मतदाता हूँ। झुंझुनू विधानसभा की मतदाता सूची में मेरा नाम प्रविष्ट है, इसलिए इस तरह की ये भ्रांतियाँ कुछ चंद लोग हैं जो मेरे विरोधी हैं, वो अपना स्वार्थ सिद्ध करने के लिए इस तरह की भ्रांतियाँ फैला रहे हैं। लेकिन यहाँ की जनता बहुत अग्रणी शिक्षित है और मेरे प्रति बड़ा स्नेह और प्यार है। इस तरह की भावनाओं में वो बहने वाले नहीं हैं, सच्चाई के वो साथ रहेंगे।
आपके ही प्रतिद्वंदी या विरोधी कहूँ, वो लोग इस तरीके की भावनाएँ स्वीकार कर रहे हैं कि लगातार वो भाजपा के साथ, भाजपा की वजह से उनका ये यहाँ तक इस स्थिति में पहुँचे हैं, वो अब भाजपा के बिना किस मुँह से वोट मांगने मतदाताओं के बीच जाएँगे?
इस चुनाव में जैसा कि मैंने पूर्व में कहा ना, कार्यकर्ता ये कह रहे हैं कि संगठन कोई गलती कर दे, उसको कार्यकर्ता तो वो सारे कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी के हैं और उसके अंदर भारतीय जनता पार्टी ही मेरा समर्थन कर रही है। कोई गलती संगठन की हो उसको सिर्फ सुधार कर रहे हैं। जो संग, जो भाजपा के अंदर मैंने जो कार्य किया है और जो मेरा परिवर्तन और वंशवाद को और भ्रष्टाचार को ख़त्म करना, उसके एजेंडे के तहत ही वो कार्यकर्ता सारे के सारे मेरे से जुड़े हुए हैं।
आपने जो जनसंवाद कार्यक्रम किया था, उस कार्यक्रम में वक्ताओं ने लगातार भाजपा प्रत्याशी के ऊपर गुंडाराज, भ्रष्टाचार ऐसे आरोप लगाए। उन आरोपों को आप किस तरीके से देखते हैं?
जब चुनाव प्रक्रिया शुरू हो जाती है और उम्मीदवार किसी भी पार्टी से या निर्दलीय जब प्रत्याशी के रूप में आ जाते हैं, उसके बाद चुनाव इसी बात का है कि कौन प्रत्याशी अच्छा है। तो मेरे को व्यक्तिगत रूप से किसी के बारे में कुछ भी नहीं कहना है, ये जनता को तय करना है कि कौन उम्मीदवार अच्छा है और कौन बुरा है। ये प्राथमिकता के आधार पर मतदान किया जाता है, ये जनता को तय करना है।
कल हमारी भाजपा के जिलाध्यक्ष से बात हुई, उन्होंने कहा कि राजेंद्र जी भांभू हमारे कार्यकर्ता हैं, हम उनसे बात कर रहे हैं, हमारा शीर्ष नेतृत्व है, हमसे बात भी उनसे बात कर रहा है। जहां तक चुनाव के नॉमिनेशन की बात आएगी तब तक हम हमारे कार्यकर्ता हैं उनको मिल बैठ कर मना लेंगे। क्या आप इस परिस्थिति में हैं या केवल चुनाव लड़ने का निर्णय है?
बातचीत करना कभी भी संवाद खत्म नहीं होता, संवाद करना चाहिए। और वो पार्टी का मैं उनका एक मित्र भी था और व्यक्तिगत रूप से उनका मित्र आगे भी रहूँगा, लेकिन जो संवाद करने की और निर्णय बदलने की जो बात है वो समय निकल चुका है। किसी भी परिस्थिति में मैं इस निर्णय पे अडिग रहूँगा, निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में मैं विधानसभा का चुनाव लड़ूंगा।
आप निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में झुंझुनू विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे। पहले आप भाजपा के रूप के कार्यकर्ता के रूप में तैयारी कर रहे थे, उस समय वो सारे एजेंडे आपके थे जो भारतीय जनता पार्टी के थे, लेकिन अब आपके झुंझुनू विधानसभा के लिए क्या एजेंडा रहेगा?
मेरे एजेंडे में पहले भी झुंझुनू विधानसभा के विकास के लिए कर, कर संकल्प था और यहाँ जो सौहार्द और शांति का जो अमन चैन है, भाईचारा है, उसको कायम रखने की बात पहले भी थी और अब भी है। मेरे लिए जाति, धर्म, समाज सबसे उठकर एक मानवता की सेवा है, वो मेरा मूल उद्देश्य है। मानवता की सेवा मैं हमेशा करने के लिए कर संकल्प हूँ, उसी एजेंडे पे मैं चुनाव लड़ रहा हूँ।
जब से आपने निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा की है उसके बाद लगातार लोगों का किस तरीके का रिस्पॉन्स आपको मिल रहा है?
लोगों ने <clears throat> पाँच साल में मैं जो दुख दर्द में शामिल रहा, सामाजिक और राजनीतिक या किसी भी तरह के संगठन के सब तरह के कार्यों में बहुत अग्रणी रूप से मैं लोगों के बीच रहा, उनके दुख दर्द में खुशी में मैं शामिल रहा। उसके कारण से मेरा टिकट करने के कारण झुंझुनू विधानसभा के सभी लोगों में, इवन कांग्रेस के जो मतदाता हैं उनमें भी मेरे प्रति सहानुभूति की लहर है कि इस तरह का घोर अन्याय या इस तरह के षड्यंत्र का शिकार कम से कम राजेंद्र भांभू नहीं होना चाहिए था और इस तरह की गलतियों को भविष्य में ऐसी दोहराई नहीं जाए। सबक सिखाने के लिए झुंझुनू विधानसभा की जनता एक बड़ा उदाहरण पेश करना चाहती है और मेरे प्रति इतनी बड़ी सहानुभूति की लहर है कि इसका कोई अंत नहीं कि वोटों के रूप में परिवर्तन होके किस रूप में ये जाएगी, जिसका अंदाज़ा नहीं लगा सकता। जिस तरह से वायु के वेग का, पानी के बहाव का, अग्नि के फैलाव का जिस तरह से कोई अंदाज़ नहीं होता है, इसीलिए जो मेरे प्रति जो झुंझुनू विधानसभा के मतदाताओं में सहानुभूति है उसका कोई पैरामीटर नहीं है, उसको मापने का कोई यंत्र नहीं है। ये किसी भी स्थिति में किसी भी ऊंचाई तक पहुंच सकती है, इस बात का मुझे पूर्ण विश्वास है।
आपको इनके पूर्ण विश्वास है कि झुंझुनू विधानसभा की जनता आपको निश्चित रूप पर मौका देगी। आप अंत में भाजपा के जो कार्यकर्ता हैं, जो आपके साथ काम किया है, आपने उनके साथ काम किया है, और झुंझुनू विधानसभा क्षेत्र की जनता है, उनसे क्या अपील करना चाहेंगे?
झुंझुनू जनता से मैं अपील यही करना चाहूँगा कि मेरे प्यारे साथियों, जो निराशा का भाव एक तारीख को आप लोगों के मन में हुआ वो आप दूर करें और मेरे साथ मुस्कुराते हुए आप खड़े हो जाएं और झुंझुनू विधानसभा का प्रत्येक मतदाता राजेंद्र भांभू बनकर इस चुनाव में आगे आए और विशेष रूप से आपके सुयोग्य बहुत ही स्नेही उम्मीदवार राजेंद्र भांभू को विजय बनाने के लिए कर संकल्प रहे और झुंझुनू को जो विकास का अपने एजेंडा लिया है उसको आकार दें और परिवर्तन की ये मुहिम और ये बयार जो चल पड़ी है उसको कामयाब बनाएं।
ये थे हमारे साथ निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में झुंझुनू विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे राजेंद्र जी भांभू, जिनका कहना है कि मैंने पिछले पाँच साल में, जब से मैंने पिछली बार विधानसभा चुनाव लड़ा था उसके बाद लगातार संगठन के साथ मिलकर के झुंझुनू की जनता का हर दुख सुख में साथ रहा हूं। जब जैसे ही मेरा टिकट कटा है झुंझुनू की जनता में निराशा का भाव है, लेकिन अब जनता वापस एक परिवर्तन की भाव देख रही है और झुंझुनू की जनता हर कार्यकर्ता राजेंद्र भांभू बन करके इस विधानसभा क्षेत्र में चुनाव लड़ेगा और यहाँ जो परिवारवाद, वंशवाद एवं गुंडाराज, भ्रष्टाचार का जो माहौल है उसको खत्म करने का निर्णय लेंगे। बाकी जब हम तीन तीन दिसंबर को परिणाम आएगा तब हम देखेंगे कि झुंझुनू की विधानसभा में किसके सिर पर ताज सजता है।